Hello everyone, a very good morning to all of you. Welcome you all in today's session. कैसे आप सब? I hope you all must be doing well. So friends, today session going to be really important क्योंकि आज के सेशन के अंदर हम आईसीटी का सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जिसके अंदर हम different types of layer discuss करेंगे। आईसीटी का सबसे ज़्यादा ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये और हमारे लिए जानना उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूजन रहती है, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ लेयर्स ही नहीं आती, डिफरेंट टाइप्स ऑफ लेयर्स ही नहीं आती इस OSI मॉडल में, इसके साथ साथ कई तरीके के प्रोटोकॉल्स भी आते हैं, जैसे कि आप इसके अंदर टर्म्स देख सकते हैं S T P P, F T P, I C M P, A R P, S M T P और आई पी और इसके अलावा भी कई तरीके के प्रोटोकॉल। तो आपके माइंड में ही हमेशा क्वेश्चन होता होगा कि इन प्रोटोकॉल का यूज़ कहाँ होता है और कौन सी लेयर के अंदर हम इन प्रोटोकॉल को यूज़ करते हैं, इसका क्या पर्पस है, why we are using this, uh, specific या पर्टिकुलर प्रोटोकॉल और प्रोटोकॉल है क्या। तो इन सभी की सभी चीज़ों को आज हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं और ये सेशन के अंदर ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इस सेशन को ध्यान से समझिएगा और इस सेशन से रिलेटेड अपने छोटे-छोटे जो नोट्स हैं उसको भी प्रिपेयर कीजिएगा। तो चलते हैं फिर आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपको किसी को मैसेज सेंड करना है, तो मैसेज को सेंड करना है किसी पर्सन को, तो मैसेज को सेंड करने के लिए आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी, क्या चाहिए आपको किसी तरीके के मैसेज को सेंड करने के लिए? उस पर्सन के को जिसको मैसेज आपको सेंड करना है उसका आपको एड्रेस पता होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर आपको किसी तरीके की डिलीवरी सेंड करना चाहूँ, किसी पैकेज की डिलीवरी सेंड करना चाहूँ, तो आपको वहाँ पर, अ, मुझे आपका एड्रेस पता होना चाहिए। इसी तरीके से हमें ये पता होना चाहिए कि जैसे ही हमारा, हमारा जो कंप्यूटर है वो कंप्यूटर भी इन्हीं पर्पस के ऊपर सॉल्व करता है। अगर हमें किसको इंफॉर्मेशन भेजनी है, कहाँ पर भेजनी है, क्या इंफॉर्मेशन वहाँ दूसरे पर्सन से रिसीव करी जाएगी, तो इन सब के एक तरह के रूल्स यहाँ पर सेटअप किए जाते हैं। रूल्स को यहाँ पर फॉलो करना चाहता करना होता है। रूल्स यहाँ पर होता है आपके, आपको उस पर्टिकुलर लोकेशन के बारे में पता होना चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे, तो डिफरेंट काइंड ऑफ रूल्स यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं, डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्टैंडर्ड्स यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं किसी भी तरीके के कम्युनिकेशन के प्रोसेस को फुलफिल करने के लिए। फॉर एग्जांपल अगर आप मुझे किसी तरीके का, अ, टेक्स्ट लिख भी रहे हैं तो उसमें आपको सर्टन काइंड्स ऑफ रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा, तब जाके वो मैसेज आपका मेरे पास, पास रिसीव होगा।
तो इन्हीं सभी तरीके के रूल्स को, स्टैंडर्ड्स को यहाँ पर कहा जाता है एक तरीके का प्रोटोकॉल, एक तरीके का प्रोटोकॉल जिसको हमें यहाँ पर मानना पड़ता है। और इस पूरे सिस्टम में कि जिसके अंदर एक इंफॉर्मेशन दूसरे यहाँ पर दूसरी तरफ को इस तरीके की इंफॉर्मेशन को सेंड किया जा रहा है, एक पर्सन या एक कंप्यूटर डिवाइस से दूसरे कंप्यूटर डिवाइस में किसी तरीके की इंफॉर्मेशन सेंड किया जा रहा है, जिसके अंदर किसी तरीके के रूल्स, रेगुलेशन, स्टैंडर्ड्स का फॉलो किया जा रहा है, तो इस पूरे के पूरे सेटअप को यहाँ पर कहा जाता है नेटवर्क रेफरेंस मॉडल। ठीक है, अब इसके अंदर अगर आप देखोगे सबसे पहले ये जो आपको देखने को मिलेगा OSI reference model. अब ये OSI reference model क्या है? तो OSI reference model को हम कहते हैं open system interconnection model. Open system interconnection model 1983 में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन ने इसी तरीके का मॉडल ये हमारे लिए डेवलप किया था, जिसको ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल कहा जाता है। ये एक ऐसा स्टैंडर्ड रेफरेंस मॉडल था जो कि कम्युनिकेशन के पर्पस के लिए हम इसको लेकर आए थे कि दो एंड पे किस तरीके से नेटवर्क का यूज़ होता है और कैसे एक वे से दूसरी तरफ इंफॉर्मेशन को सेंड किया जाए। अब ये जो मॉडल है ना, इसको हम पर्पसली यूज़ करते हैं अंडरस्टैंड करने के लिए कि यहाँ पर नेटवर्क किस तरीके से वर्क करते हैं, किस तरीके से हम अपने प्रोडक्ट्स को डेवलप करते हैं, कैसे इन डिफरेंट नेटवर्क्स को अंडरस्टैंड किया जाता है। तो उसके लिए हम इस OSI reference model का यूज़ करते हैं। ठीक है, ये जो OSI reference model है ये एक तरह का प्रिस्क्रिप्शन है। Prescriptions of categorizing and standardizing the function of a communication system in terms of abstraction layer. यानी कि हमारा जो पूरा का पूरा जो सिस्टम है कंप्यूटर का, वो किसी न किसी तरीके की लेयर्स के ऊपर वर्क करता है, यानी कि सही कई तरीके की सतह इसके अंदर होती है। आपके पास जो मैसेज, आप मुझे किसी तरीके का मैसेज लिख रहे हैं तो वो मैसेज मेरे पास जो पहुँचता है वो कई तरीके की लेयर्स को फॉलो करते हुए पहुँचता है, कई तरीके की स्टेप्स को फॉलो करते हुए पहुँचता है। तो ये जो OSI reference model है, ये जो मैसेज एक जगह से दूसरी जगह यहाँ पर जा रहा है, क्या क्या स्टेप्स को फॉलो करते हुए जा रहा है, क्या सतह इसके अंदर आती है, तो उसको रिप्रेजेंट करने का सबसे बेस्ट मॉडल होता है। और ये हर एक लेयर की अपनी एक जो करैक्टरिस्टिक्स है उसको डिफाइन करने वाला मॉडल होता है, ताकि हम समझ पाए कि कितने तरीके के नेटवर्क्स यहाँ पे वर्क करते हैं। कि सिंपल ऐसा नहीं है कि आपने मुझे मैसेज कर दिया वो डायरेक्टली मेरे पास पहुँच गया, आपका मैसेज कई तरीके के लेयर को पार करते हुए जाता है दूसरी तरफ। तो हम वो इसका समझते हैं इस तरीके के मॉडल का यूज़ करते हुए। समझ आया? सिंपल सी भाषा में हमने आपको समझाने की कोशिश करी है। नाउ अब ये जो OSI reference model है, इसके अंदर सात तरीके की लेयर एग्जिस्ट करती है टेलीकम्युनिकेशंस की। टेलीकम्युनिकेशन की सात तरीके की लेयर्स हमारी होती है कि किस तरीके से मैसेज एक जगह से दूसरी जगह पहुँच रहा है, कितने तरीके के लेयर्स को वो पार करते हुए जा रहा है। यहाँ पे हर एक लेयर होती है, इसको ध्यान से समझना, हर एक लेयर होती है वो रिस्पॉन्सिबल होती है किसी particular aspect of data communication की। हर एक लेयर का अपना एक महत्व होता है। जैसे कि आप देखोगे सात तरीके की लेयर है, physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer, application layer, सात तरीके की लेयर है। अब इन लेयर का अपना ही एक ना एक जो लेयर है, एक ना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी होती है और रिस्पॉन्सिबल होती है किसी तरीके का कनेक्शंस बैठाने के लिए डिफरेंट डिवाइसेस के बीच में। और हर एक लेयर रिस्पॉन्सिबल होती है अगर किसी तरीके का एरर आता है डेटा के ट्रांसमिशन के थ्रू तो उसके वो ये चेक करने का भी काम करती है, साथ के साथ एरर चेकिंग के अलावा भी ये आपके डेटा कम्युनिकेशन को ट्रांसमिट करने का काम करती है। ठीक है, यहाँ पर जो लेयर्स होती है हमारी OSI मॉडल की, ये बेसिकली आपकी दो ग्रुप्स के अंदर डिवाइड है। अब ये जो सात लेयर है ना, इनके भी दो ग्रुप है। जो आप अपर लेयर्स देखेंगे, जैसे जैसे कि आपकी application layer, presentation layer, session layer, जितनी भी आपकी अपर लेयर्स है, ये आपकी फोकस करती है ऑन द यूजर एप्लीकेशंस कि how the files are represented on the computers, कि फाइल को किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये सारी अपर लेयर का काम होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, होस्ट लेयर कहते हैं। इसके अलावा लोअर लेयर्स भी इसके अंदर आती है, जो कंसंट्रेट करती है how the communication across the network actually occurs. Lower layer कौन सी है, फिजिकल लेयर, डेटा लेयर, ये नेटवर्क लेयर। तो ये जितनी भी लोअर लेयर्स होती है आपकी, इनका मेन मकसद ये होता है जो कंसंट्रेट करती है कि किस तरीके से हमारा जो नेटवर्क वर्क कर रहा है और किस तरीके से ये कम्युनिकेट कर पा रहा है। ठीक है, यहाँ पर हर कोई लेयर अलग-अलग प्रोटोकॉल पे चलती है। जो फंक्शनिंग होती है ना हर एक लेयर की, जो सेट ऑफ फंक्शनिंग होती है, that are to be performed by the specific protocol. हर कोई लेयर एक स्पेसिफिक प्रोटोकॉल के ऊपर चलती है और जो प्रोटोकॉल उसको सूट करता है उसको वो चलाने में मदद करता है, उसकी फंक्शनिंग में मदद करता है। ठीक है, समझ आया। इसके अलावा यहाँ पर प्रोटोकॉल क्या होता है, अब हम बार बार इसको यूज करें प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल, ये है होता क्या है, ताकि हम अपनी अंडरस्टैंडिंग बढ़ा पाए। तो whenever we talks about protocol, so protocol in the simpler word can say a standard, a standard, a rules, a set of rules and the regulations which a person a need to follow, जिसमें आप किसी तरीके के रूल्स को फॉलो करते हैं, किसी तरीके के स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते हैं, जो आपके डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए यहाँ पर आपकी हेल्प करता है और ये आपके पूरे जो कैसे डेटा को ट्रांसमिट करना है उसको कंट्रोल करने का काम करता है, कनेक्शन को अनेबल करने का काम करता है, एक जगह से दूसरे जगह एंड पॉइंट तक जो कंप्यूट करने का काम करता है वो कौन करता है, प्रोटोकॉल। तो अगर हम आम भाषा में देखें तो प्रोटोकॉल एक ऐसे रूल्स होते हैं, रूल्स होते हैं जिसको गवर्न किया जाता है और हर एक प्रोटोकॉल हर एक लेयर की फंक्शन कराने में मदद करता है। ठीक है, यहाँ पर देखो ये आपको सारी रेल्स लेयर्स बताई हुई है। तो ये देखो वन से लेके ऊपर वाली यानी कि जो अपर लेयर है वन टू थ्री फोर, यानी कि application layer, presentation layer, session layer और ट्रांसपोर्ट लेयर, ये सारी की सारी आपकी होस्ट लेयर्स कहलाती है, यानी कि अपर लेयर्स कहलाती है। इसके अलावा आप नीचे देखोगे ये सारी ये मिडल लेयर्स कहलाती है, यानी कि जो कि आपकी लोअर लेयर्स होती है। नेटवर्क हो गया, डेटा लिंक हो गया, फिजिकल हो गया, ये सारी आपकी लोअर लेयर्स कहलाती है। ठीक है, अब हम इसको एक एक करके लेयर्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि हर एक लेयर यहाँ पर क्या फंक्शन कर रही है। हर एक लेयर की अपनी एक डेफिनेशन है। ठीक है, तो सबसे पहले अगर मैं लेयर की बात करूं तो ये आपकी लेयर है फिजिकल लेयर। क्या कहते हैं इसको? फिजिकल लेयर। सबसे बॉटम वाली लेयर, सबसे पहली लेयर फिजिकल लेयर जिसको कह रहे हैं, जिसके अंदर physical media, signal, binary transmission आ जाती है। इसके अंदर जो डेटा होता है वो बिट्स में होता है। हमें पता है कि हमारा जो भी कंप्यूटर है वो यहाँ पर किसके अंदर वर्क करता है, जीरो और वन के अंदर वर्क करता है। तो ये आपकी बिट्स के अंदर वर्क करती है, इसका डेटा यहाँ पे बिट्स के ऊपर चलता है। साथ के साथ ये आपकी फिजिकल लेयर भी कहलाती है, media, signal and binary transmission इसके अंदर होता है। सबसे इंपॉर्टेंट फिजिकल लेयर का वर्क क्या है? तो फिजिकल लेयर सबसे लोवेस्ट लेयर होती है OSI मॉडल की, which is concern with the transmission and the reception of unstructured raw bit stream over a physical medium, कि जिसके अंदर ये जो लोअर, जो सबसे लोवेस्ट ले, लेयर है हमारी OSI मॉडल की, तो ये ट्रांसमिट करने का काम कर रही है और जितने भी हमारे अनस्ट्रक्चर्ड रॉ बिट स्ट्रीम होती है ना ओवर द फिजिकल मीडियम, तो उसको ट्रांसमिट करने का काम करती है। साथ के साथ ये electrical, optical, mechanical, functional interfaces के ऊपर ये वर्क करती है और एक तरह के सिग्नल को कैरी करती है, एक तरह के सिग्नल को कैरी करने का काम करती है, हायर लेयर तक पहुंचाने का काम करती है। तो जिसको सबसे नीचे वाली लेयर क्या कहलाती है? फिजिकल लेयर। अब ये फिजिकल लेयर के कई फंक्शन है, ये आपका डेटा एनकोड भी करती है, ट्रांसमिशन टेक्निक भी की तरह इसका यूज़ किया जाता है, साथ के साथ फिजिकल मीडियम ट्रांसमिशन इसके अंदर होता है। वो कैसे? डेटा एनकोडिंग, यानी कि, कि जो भी आपको पता है कि हमारा जो कंप्यूटर है वो किसके अंदर वर्क करता है, कंप्यूटर हमेशा हमारा मैकेनिकल या मशीन लैंग्वेज के अंदर वर्क करता है, जीरो वन की भाषा ही वो समझता है। तो सबसे पहले ये जो फिजिकल लेयर होती है ये डेटा को एनकोड करने का भी काम करती है। जो भी सिग्नल आपने इनपुट किसी तरीके का प्रोवाइड करा आपने, उसको ये कन्वर्ट करने का काम करती है, यानी कि डिजिटल सिग्नल पैटर्न के अंदर ये चलती है और साथ के साथ ये डेटा एनकोडिंग करने का काम करती है। इसके अलावा यहाँ पर आ जाता है ट्रांसमिशन टेक्निक। तो ट्रांसमिशन टेक्निक कि जिसके अंदर ये डिटरमाइन करती है एनकोडेड बिट्स को ट्रांसमिट करना by the base band digital और ब्रॉडबैंड एनालॉग सिग्नलिंग, यानी कि ट्रांसमिट करने का काम करती है कि जिसके अंदर ये आपके डिजिटल से सिग्नल से एनालॉग सिग्नलिंग की तरफ उसको ट्रांसमिट कर रही है, इनको कन्वर्ट कर रही है।
इसके अलावा फिजिकल मीडियम ट्रांसमिशन का भी काम कौन करता है? ये आपका फिजिकल लेयर करता है कि जिसके अंदर यहाँ पर कोई भी bit kind of information transmit किया जाती है एज अ इलेक्ट्रिकल या फिर ऑप्टिकल सिग्नल्स के ऊपर जो कि यहाँ पर इसको आगे कैरी फॉरवर्ड करने का काम करती है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमारा कौन करता है? फिजिकल लेयर। और फिजिकल लेयर के अंदर क्या क्या जाता है आपके, ये जिसके अंदर सिग्नल कैरी करे जाते हैं, मीडिया बाइनरी ट्रांसमिशन होता है, and these all comes under the physical layer. समझ आ गया? तो ये आपकी फिजिकल लेयर है जो कि ट्रांसमिट कर रही है अपने डेटा को और डेटा को एनकोड कर रही है, फिजिकल मीडियम ट्रांसमिशन ये कराती है। सबसे बेसिक लेयर होती है, सबसे भौतिक परत इसको कहा जाता है, यानी कि लेयर फर्स्ट होती है, लोएस्ट लेवल की होती है। इसके अलावा आता है आपका लेयर टू, जिसको कहते हैं data link layer. Data link layer, अब ये डेटा लिंक लेयर क्या करती है? तो डेटा लिंक लेयर का काम यही होता है कि ये एक तरह का error free transfer of data frames करवाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई भी इंफॉर्मेशन इस फिजिकल लेयर से आ, आगे डेटा लिंक की तरफ जा रही है, नेक्स्ट नेक्स्ट लेयर की तरफ यहाँ पर क्रॉस कर रही है, तो उसके अंदर किसी भी तरीके के अगर एरर आते हैं तो उसको ये एरर को रिमूव करने का काम करती है। एक नोड से दूसरे नोड तक ये इंफॉर्मेशन को पहुंचाने का काम करती है, साथ के साथ एरर को रिमूव करने का काम करती है। और ये कौन करता है? ये डेटा लिंक लेयर काम करती है। तो डेटा लिंक लेयर एक तरह का एरर फ्री ट्रांसफर करवाती है डेटा फ्रेम्स को। आपको पता है हमारी जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो छोटे छोटे फ्रेम के अंदर डिवाइड होती है। तो जो भी इंफॉर्मेशन फिजिकल लेयर से data link layer second layer की तरफ क्रॉस कर रही है तो उसके अंदर ये एक नोड से दूसरे नोड तक पहुंचाने का काम करती है, साथ के साथ एरर फ्री ट्रांसमिशन करवाती है, जिसका मेन फंक्शन किसका है? डेटा लिंक लेयर का। इसके अलावा डेटा लिंक लेयर आपके फ्रेम के जो ट्रैफिक को भी कंट्रोल करती है, फ्रेम की सिक्वेंसिंग करती है, फ्रेम की एक्नॉलेजमेंट करती है, डीलिमिटिंग करती है, एस्टैब्लिशिंग और टर्मिनेशन भी करती है, एरर चेकिंग करती है और मीडिया एक्सेस मैनेजमेंट करती है। अब ये है क्या? फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको कोई डेटा, आपको किसी तरीके का इंफॉर्मेशन है, कोई रॉ फॉर्म में अगर आप उसको प्रोवाइड कर रहे हो, एक लेयर से दूसरी तरफ जा रही है फ्रेम्स के अंदर, तो जितने भी फ्रेम्स यहाँ पे पास हो रहे हैं तो उसके अंदर अगर किसी तरीके का ट्रैफिक आ जाता है, यानी कि एक से ज़्यादा इंफॉर्मेशन अगर आपको सेंड करनी है तो एक तरह का ट्रैफिक तो आएगा ही, तो उस ट्रैफिक को किस तरीके से यहाँ पर स्टॉप किया जाए, किस तरीके से यहाँ पर उस ट्रैफिक को कंट्रोल किया जाए, वो काम कौन करता है? डेटा लिंक लेयर। तो ये ट्रांसमिट करने का काम करती है, node to stop when the no frame buffers are available. तो यानी कि डेटा के ट्रैफिक को कंट्रोल करने का काम करती है। इसके अलावा सीक्वेंसिंग भी करती है, जो भी डेटा आपने यहाँ पर सेंड करा है तो उसको सीक्वेंस वाइज बैठाने का काम भी डेटा लिंक लेयर के ऊपर किया जाता है। तो फ्रेम का एक्नॉलेजमेंट भी किया जाता है, जिसके अंदर यहाँ पर ये एक तरह का फ्रेम एक्नॉलेजमेंट के अंदर ये डिटेक्ट करती है, रिकवर करती है, जितने भी तरीके के एरर आते हैं फिजिकल लेयर के अंदर तो उसको यहाँ पर रीट्रांसमिट किया जाता है और जो जो जितने भी एरर्स होते हैं उसको एक्नॉलेज किया जाता है और जो डुप्लीकेट इंफॉर्मेशन है उसको यहाँ पर हटाया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे डेट ये डेटा यानी कि जो फ्रेम है उसको डीलिमिट करने का भी काम करती है, यानी कि एक तरह के बाउंड्रीज को फ्रेम करती है, क्रिएट करती है, रिकॉग्नाइज करती है, एक तरह का स्टैब्लिश कर देती है लिंक किसके बीच में, टर्मिनेशन और इस्टेब्लिशमेंट के बीच में, कि कहाँ से कहाँ तक इंफॉर्मेशन सेंड करनी है। यानी कि आपको इधर एक जगह से दूसरी एक जगह तक, ए से बी तक अगर इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट करनी है तो ये उससे पहले एक तरह का इस्टेब्लिशमेंट और उसका टर्मिनेशन कि कहाँ से कहाँ जाएगी। कहते हैं ना मेट्रो की दिशा यहाँ पर पहले से निर्धारित की जाती है कि ये मेट्रो किस ओर चलेगी, तो इसी तरीके से यहाँ पर इस जो डेटा अगर ट्रांसमिट करा है तो ये उसको इस्टेब्लिशमेंट और ट्रांसमिट करने का या टर्मिनेट करने का पहले से प्री डिटरमाइन कर देती है। इसके अलावा एरर्स की चेकिंग करी जाती है और मीडिया एक्सेस मैनेजमेंट यहाँ पर किया जाता है कि कौन से नोड यहाँ पर when the node has the right to use a physical medium, कि कब यहाँ पे नोड का राइट है कि वो फिजिकल मीडियम को चुनेगा और इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह पर सेंड होगी। तो ये कौन करता है, डेटा लिंक लेयर करता है। ठीक है, तो आई होप आपको दोनों लेयर समझ आई होगी। तो जैसे कि आप देख, देख सकते हो यहाँ पर, तो यहाँ पर इसके अंदर आ जाता है डेटा लिंक जो हम डिस्कस करा है, जिसके अंदर इंफॉर्मेशन या डेटा फ्रेम्स के अंदर डिवाइड होता है, फ्रेम के अंदर जाता है, छोटे छोटे पार्ट्स के अंदर ये आगे जाके ट्रांसमिट करता है। तो ये डेटा लिंक क्या करती है, एक तो फ्रेम की सिक्वेंसिंग करना, फ्रेम का डिलिमिट करना, फ्रेम के जो अंदर ट्रैफिक आ रहे है उसके कंट्रोल करना, इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह भेज रहे यानी कि स्टैब्लिशमेंट और ट्रांस और टर्मिनेट करने का काम, ये सारा काम डेटा लिंक करती है। और फिजिकल लेयर के अंदर, फिजिकल लेयर के अंदर जो इंफॉर्मेशन यहाँ पर सेंड की जाती है तो वो आपकी फिजिकल टर्म से करी जा रही है कि जिसके अंदर यहाँ पर डेटा का एनकोडिंग हो रहा है, डेटा का ट्रांसमिशन टेक्निक का यूज़ कर रहे हैं हम और अपने डेटा को एक जगह से दूसरी जगह यहाँ पर सेंड कर रहे हैं लोअर लेवल पे। ठीक है ना, अब आता है आपका नेटवर्क लेयर। अब ये नेटवर्क लेयर क्या है, what is network layer? तो ये जो नेटवर्क लेयर होती है, ये लेयर क्या कराती है, ये लेयर ना एक तरह की फंक्शनल और procedural means of transferring variable length data sequences का काम करती है। यानी कि network layer provides a functional and procedural means of transferring the variable length data sequences from a source host on the one network to the destination host on the different network. For example, अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन सेंड करनी है एक कम्युनिकेशन डिवाइस से दूसरे कम्युनिकेशन डिवाइस में, तो उसके लिए ये जो नेटवर्क लेयर क्या काम करती है, ये एक सोर्स होस्ट से दूसरे सोर्स होस्ट तक इंफॉर्मेशन को पहुंचाने का काम करती है उसके राइट डेस्टिनेशन पे। तो नेटवर्क लेयर क्या काम करती है, ये एक तरह का राउटिंग का काम करती है। अब हमने राउटर डिस्कस करा था, अगर आपने देखा होगा तो हमने लास्ट टू लास्ट सेशन के अंदर राउटर डिस्कस करा था, उसके अंदर अलग सेशन था। तो राउटर क्या काम करता है, जब भी हम राउटर का यहाँ पे आ, काम हम देखते हैं इसका इंपॉर्टेंस, तो ये एक सिंगल जो इंटरनेट जो आपका आईपी एड्रेस है तो उसके ऊपर ये वर्क करती है। एक जगह से दूसरी जगह एक कम्युनिकेशन डिवाइस से जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर जो नेटवर्क है वो ट्रांसमिट करने का काम करती है दूसरे किसी सिस्टम में, तो राउटर का काम यहाँ पर किया जाता है। इसी तरीके से नेटवर्क लेयर के अंदर नेटवर्क की राउटिंग फंक्शन करवाई जाती है कि जिसके अंदर यहाँ पर आपके जो इंफॉर्मेशन है वो डेटा पैकेट्स के अंदर प्रोवाइड करे जाते हैं। साथ के साथ यहाँ पर राउटर ऑपरेट होते हैं इस लेयर में, जो एक डेटा को throughout the extended network यहाँ पर सेंड करते हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रोटोकॉल यहाँ पर यूज करे जाते हैं that send the route update and the called routing protocol. अब इसके अंदर किसी तरीके का राउटिंग प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है कि जब मुझे एक कम्युनिकेशन डिवाइस से दूसरे कम्युनिकेशन तक डिवाइस तक किसी तरीके की इंफॉर्मेशन अगर मुझे सेंड करनी है तो उस केस के अंदर ये जो प्रोटोकॉल जो वर्क होता है वो कहलाता है राउटिंग प्रोटोकॉल। अब इसके अंदर कई तरीके के प्रोटोकॉल आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पर आ जाता है आपका internet layer protocol. Internet layer protocol आपका एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो डेटा को ट्रांसमिट करने का काम करता है to and from the T C P I P internet network interface layer. Routing data यहाँ पर क्या करता है, अपने नेटवर्क को करेक्ट करता है और अपने स्टेशन को करेक्ट करता है और एक अपनी सही डेस्टिनेशन तक डेटा को पहुँचाने का काम करता है। और जितनी भी जो एरर्स आते हैं ना, इंफॉर्मेशन जो छोटे छोटे फ्रेम में आप डिवाइड कर रहे हो और उसको सेंड कर रहे हो, तो ये उसको हैंडल भी करता है और जितने भी एरर्स आते हैं उसको हैंडल करने के साथ साथ उसका फ्रेगमेंटेशन भी करता है, उसको बांटने का भी, हटाने का भी काम करता है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर इंटरनेट प्रोटोकॉल आता है। तो इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या है? इंटरनेट प्रोटोकॉल की जब भी हम बात करते हैं तो इंटरनेट प्रोटोकॉल एक ऐसा कनेक्शनलेस प्रोटोकॉल है जिसके अंदर जो इंफॉर्मेशन यहाँ पर सेंड करी जा रही है, it doesn't exchange the control information to provide the end to end control of communication flow, but instead जो आईटी, जो आईपी प्रोटोकॉल है ये आपका एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो बेसिक यूनिट ऑफ ट्रांसमिशन कराने में मदद करता है। ठीक है, तो ये आपका सबसे पहला प्रोटोकॉल इसके अंदर हम यूज़ करते हैं जिसको क्या कहते हैं हम, इंटरनेट लेयर प्रोटोकॉल यानी कि आईपी प्रोटोकॉल। आईपी प्रोटोकॉल इसको यहाँ पर कहा जाता है। और आईपी प्रोटोकॉल के फंक्शन यही है कि यहाँ पर इंटरनेट एड्रेसिंग स्कीम को डिफाइन करना, डेटा को मूव करना नेटवर्क एक्सेस लेयर के ऊपर, host to host transport layer होती है, यानी कि अगर मैं होस्ट टू होस्ट बात करूँ कि हर एक इंडिविजुअल का अपना ही एक एक एड्रेस होता है, इंटरनेट यहाँ पर प्रोटोकॉल होता है। आप जैसे कि आप अगर घर में अगर आप वाईफाई यूज़ कर रहे होगे तो ये जो आईपी है आपको एक इंटरनेट प्रोटोकॉल मिलता है और आप उस इंटरनेट प्रोटोकॉल किसी होस्ट के नेम के द्वारा यहाँ पर क्रिएट किया जाता है और एक होस्ट से दूसरे होस्ट तक ट्रांसपोर्ट लेयर पे ये जो जो डेटा है वो मूव करता है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आ जाता है ARP। तो ARP एक तरह, तरह का अलग ये प्रोटोकॉल है जिसको कहते हैं एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल। तो ये एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल क्या है? तो ये एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो कि इंटरनेट प्रोटोकॉल के थ्रू यूज किया जाता है, use by the internet protocol, specifically I P V, V four, to map the I P network address to the hardware, hardware address used by the data link. अब इसके अंदर एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल होता है। तो ये जो एड्रेस रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल होता है, ये ऐसा प्रोटोकॉल है जो कि किसके थ्रू यूज़ किया जाता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल के, अ, द्वारा यूज़ किया जाता है, ताकि हम, हम एक तरह का एड्रेस पता लगा पाए कि कहाँ से हमें एक इंफॉर्मेशन को सेंड करना है किसी दूसरे पर्सन को। तो जैसे कि हम कहते हैं ना, अगर हमें किसी घर के, अ, कि, किसी और के घर पे विजिट करना होता है तो हमें एक तरह का एड्रेस पता होना चाहिए। तो ये जो, अ, जो एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल हमारी मदद करता है इस इंटरनेट प्रोटोकॉल को कि उस एड्रेस को लोकेट करने में to the hardware address, hardware address के साथ साथ कि यहाँ पर किसको यहाँ पर एक तरह का नेटवर्क प्रोवाइड करा जाए, तो उसका काम कौन करता है, एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल करता है। साथ के साथ ये क्या करता है, अ, अगर यहाँ पर हमें, अ, जो आई पी वी पी है, अ, ये यूज़ किया जाता है ओवर द ईथरनेट, और ए आर पी वर्क करता है on the Ethernet network as follows. बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो आई पी वी फोर होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल जो होता है I P V P four होता है, तो ये आपका ईथरनेट के ओवर वर्क करता है। लेकिन ए आर पी होता है ये ऑन ईथरनेट नेटवर्क, ईथरनेट नेटवर्क यहाँ पर वर्क करता है। और ईथरनेट नेटवर्क यहाँ पर क्या होते हैं, एक तरह के अडेप्टर होते हैं, ठीक है, एक तरह के, अ, नेटवर्क अडेप्टर होते हैं जो किसी तरीके का फिजिकल एड्रेस प्रोड्यूस करते हैं और फिजिकल एड्रेस इसके अंदर एम्बेड करते हैं हार्डवेयर के साथ, अ, जिसको यहाँ पर क्या कहा जाता है, मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस। आप देखोगे मैक एड्रेस होता है। तो यहाँ पर हर एक इंडिविजुअल में, जैसे कि जो भी हार्डवेयर आपका डिवाइस होता है, जैसे कि कंप्यूटर हो गया, लैपटॉप हो गया, तो इसके अंदर एक तरह का मैक एड्रेस होता है। जो भी मैक एड्रेस होता है ना, वो उसके प्रोडक्ट के ऊपर लगा होता है, हार्डवेयर के ऊपर लगा होता है। एक तरह का एड्रेस कि ये हार्डवेयर किसके नाम के थ्रू रजिस्टर करता है, अ, ये जो पीसी किसके नाम के ऊपर रजिस्टर करता है, तो वो क्या होता है, मैक एड्रेस होता है। इसके अलावा आईपी एड्रेस होता है, यानी कि जो होस्ट का एड्रेस कि कौन ये नेटवर्क यूज़ कर रहा है, किसके नाम से, उसका मेन होस्ट क्या है और उसको किससे आइडेंटिफाई किया जाता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल से। इंटरनेट प्रोटोकॉल, अ, से यहाँ पर उसको आइडेंटिफाई किया जाता है कि किसके ऊपर ये जो सर्विस, अ, का जो होस्ट कौन है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें इसके अंदर आती है। साथ के साथ जो हमारा एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल होता है, ये एक ऐसा प्रोटोकॉल होता है जो कि इंटरनेट प्रोटोकॉल के थ्रू यूज़ किया जाता है, ये देखने के लिए कि ये जो आईपी नेटवर्क का जो एड्रेस है, अ, वो हार्डवेयर एड्रेस के थ्रू जो यूज़ किया जा रहा है किसके नाम के ऊपर, तो वो हमारा क्या होता है, एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल, ठीक है। साथ के साथ अगर हम देखें इसके अंदर तो यहाँ पर दो चीज़ें आपको देखने को मिलेगी पिक्चर में। तो I need the Ethernet address जिसको कहते हैं यहाँ पर हम, और दूसरी तरफ I heard, uh, that broadcast the messages for me. तो ये क्या है, ईथरनेट एड्रेस, ठीक है, इसके अंदर ये आपको बताया है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की या नेक्स्ट उसकी तरफ बढ़ते हैं हम। तो इसके अंदर आ जाता है आपका रिवर्स एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल। अब ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, रिवर्स एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल ये है क्या? तो जो रिवर्स एड्रेस, अ, जो रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल होता है, ये एक ऐसा प्रोटोकॉल होता है जो ये परमिट करता है physical address such as the Ethernet address to be translated to the IP address, कि ये जो ईथरनेट नेट एड्रेस है उसको ये ट्रांसमिट ट्रांसलेट करने का काम करता है into the IP address. For example अगर हम यहाँ पर बात करें कि host such as diskless workstation often only know their hardware interface address or the MAC address when booted but not their IP address. So they must discover their IP address from external source, usually a RARP server. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। अब ये क्या कह रहा है, जब एक इंडिविजुअल को जिस डिस्कलेस, अ, वर्क स्टेशन, यानी कि जब उसको सिर्फ और सिर्फ अपने मैक एड्रेस के बारे में पता है, यानी कि जो उसका, अ, जो उसका हार्डवेयर है वो जो यूज़ कर रहा है अपने कंप्यूटर, उसका सिर्फ उसको अपना मैक एड्रेस पता है, उसको अपना आईपी एड्रेस नहीं पता, तो उस केस के अंदर ये जो रिवर्स एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल है ये उसकी मदद करता है एक तरीके से एक्सटर्नल सोर्स से पता लगाने के लिए कि उस बंदे का आईपी एड्रेस क्या है। तो वो काम कौन करता है, रिवर्स एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल काम करता है कि जब एक इंडिविजुअल को यहाँ पे एक ऐसा डिस्कलेस वर्क स्टेशन है जिसको अपने, अ, हार्डवेयर एड्रेस के बारे में पता है, मैक एड्रेस के बारे में पता है, लेकिन आईपी एड्रेस के बारे में नहीं पता, तो उस केस के अंदर ये डिस्कवर करने का काम करता है उसका आईपी एड्रेस एक्सटर्नल सोर्स से, और इसको क्या कहते हैं, रिवर्स एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल कहा जाता है, ठीक है। इसके अलावा आता है इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल। अब ये जो इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल है, ये जिसको हम कहते हैं ICMP, ये आपका एक ऐसा प्रोटोकॉल कि जो कि, अ, मैसेज को डिलीवर करवाने में आपकी मदद करता है, मैसेज को यहाँ पर, अ, आगे डिलीवर कराने में मदद करता है पैकेट्स के फॉर्म में, और इसका यूज़ करा जाता है किसी तरीके के एरर को, अ, या मैसेज को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। ICMP मेनली हम यूज़ करते हैं डिटरमाइन करने के लिए whether or not the data is reaching its intended destination in a timely manner और नॉट। तो वो काम कौन करता है, वो आपका काम इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल करता है। और ये इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल एक ऐसा नेटवर्क डिवाइस है एक ऐसा इसको प्रोटोकॉल है जिसको यूज़ करते हैं नेटवर्क डिवाइसेस में, जैसे कि राउटर। राउटर के अंदर ये यूज़ किया जाता है ICMP कि सही डेस्टिनेशन तक मेरा जो मैसेज है वो पहुँच जाए without the denial of a service attack, बिना किसी बिना किसी अटैक के, बिना किसी एरर आए हुए आपका मैसेज किसी दूसरे पर्सन के पास पहुँच जाए। और वो कौन इंश्योर करता है? वो internet control message protocol ensure करता है। तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा, ठीक है ना। अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, जो हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर। तो आपको पता होना चाहिए डॉस अटैक क्या होता है, तो ये भी मैं आपको बता देती हूँ। तो डॉस अटैक आपका तब आता है कि जब किसी तरीके की सर्विस के अंदर डिले हो जाए। फॉर एग्जांपल जब आपकी इंफॉर्मेशन इतनी ओवरलोड हो जाए और वो सही डेस्टिनेशन तक पहुँच ही ना पाए, जिसकी वजह से ये डिनायल ऑफ सर्विस अटैक आ जाता है। और denial of service attack mainly क्या करता है, ये आपकी इंफॉर्मेशन जब लार्जर नंबर ऑफ रिक्वेस्ट आपको सेंड होती है तो जब आपका सर्वर यहाँ पर कोलैप्स कर जाता है, लोड पड़ जाता है और फंक्शनिंग यहाँ पर स्टॉप हो जाती है, तो वो ना हो तो इसलिए यहाँ पर ये ICMPT प्रोटोकॉल ये इंश्योर करता है, ठीक है। इसके अलावा आता है आपका ट्रांसपोर्ट प्रोटोकॉल। तो अभी हमने तीन चार चीज़ें डिस्कस करी है, तो कौन-कौन सी हमने चीज़ें डिस्कस करी है तो उसको एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं, फिर हम अपने इस थर्ड जो प्रोटोकॉल की तरफ जाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल से ये आपके समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको वाइट शीट के ऊपर बना लेते हैं। तो कौन-कौन से प्रोटोकॉल आए आपके? पहला जो हमने प्रोटोकॉल डिस्कस किया वो आपका था सबसे फर्स्ट प्रोटोकॉल जो आपका हमने डिस्कस करा फिजिकल, फिजिकल जो फिजिकल लेयर, फिजिकल लेयर हमने डिस्कस करी। तो इस फिजिकल लेयर के अंदर आपके क्या आ गए कि जिसके अंदर आपका डेटा यहाँ पर डेटा ट्रांसमिट किया जा रहा है, साथ के साथ डेटा के अंदर जितने भी आप देखोगे जो टेक्निक है ट्रांसमिशन टेक्निक वो इसके अंदर यूज़ करी जा रही है। डेटा की ट्रांसमिशन टेक्निक इसके अंदर यूज़ की जा रही है, फिजिकल लेयर के ऊपर चल रहा है और जो डेटा यहाँ पर बिट्स के फॉर्म में आगे जाके ट्रांसमिट करा जा रहा है। दूसरी तरफ आ जाता है आपका यहाँ पर data link layer, data link layer. तो डेटा लिंक लेयर के अंदर मेन मकसद क्या है इसका, जितने भी एरर आ रहे हैं उसको कंट्रोल करना, जितने भी फ्रेम के अंदर एरर आ रहे हैं उसको ये कंट्रोल करने का काम करता है। साथ के साथ यहाँ पर फ्रेम को आगे जाके फ्रेम को आगे जाके रीट्रांसमिट करने का भी काम करता है, ये लेयर रीट्रांसमिट करने का भी काम करता है। साथ के साथ यहाँ पर किसी भी एरर को कंट्रोल करने का वर्क करता है। और हमने डिस्कस करा कि यहाँ पर अपनी जो इंफॉर्मेशन है सही जगह तक, सही डेस्टिनेशन तक पहुँचाने का भी काम करता है, जिसके अंदर यहाँ पर फ्रेम का इनिशिएशन और फ्रेम का टर्मिनेशन भी कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है आपकी लेयर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आ जाता है आपका जो हमने डिस्कस करा, फिजिकल लेयर हो गया, डेटा लेयर हो गया, फिर हमने डिस्कस करा इसके अंदर नेटवर्क लेयर। तो नेटवर्क लेयर इसके अंदर हम डिस्कस करते हैं। नेटवर्क लेयर तो किस नेटवर्क पे आपको यहाँ पर जो डेटा यहाँ पर सेंड करना है किस जगह से, तो वो आपका इंश्योर करती है नेटवर्क लेयर। और जब भी हम नेटवर्क लेयर की बात करते हैं तो इसके अंदर क्या आ जाता है, आपका राउटर आ जाता है, जो एक आईपी एड्रेस से दूसरे आईपी एड्रेस तक जो इंफॉर्मेशन को सेंड करने की के लिए आपकी मदद कर रहा है, जिसके अंदर इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। और इंटरनेट प्रोटोकॉल का हमें यूज़ करते हैं जब हमें यहाँ पर अपना इंफॉर्मेशन को सेंड करना है एक होस्ट से दूसरे होस्ट में। साथ के साथ हमने यहाँ पर डिस्कस करा कि जब भी हम यहाँ पर इंटरनेट प्रोटोकॉल का यूज़ कर रहे हैं या आईपी का यहाँ पर यूज़ करते हैं तो वो आपका किसके थ्रू हो रहा है, राउटर के थ्रू ही फंक्शनिंग आपका हो रहा है, ये हमने डिस्कस करा। साथ के साथ इसके अंदर आपका आ जाता है ARP, यानी कि एड्रेस जो रिसोर्स जो प्रोटोकॉल आपका होता है, जो जितना भी आपका एड्रेस रिसोर्स प्रोटोकॉल होता है ये आपकी मदद करता है ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि यहाँ पर इसका क्या आ, किस पर्सन को हम यहाँ पर सेंड कर रहे हैं अपना डेटा, क्या उसका एड्रेस है, तो वो आपकी मदद करता है। इसके अलावा हमने मीडिया एक्सेस जो MAC media access control discuss करा, जो जो कि आपका हार्डवेयर का एड्रेस है। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि हार्डवेयर का एड्रेस यानी कि जो आपके पीसी के ऊपर लगा होता है कि ये जो हार्डवेयर है वो किसके नाम के थ्रू रजिस्टर्ड है, तो वो यहाँ पर आइडेंटिफाई किया जाता है। इसके अलावा जो RAAP है यानी कि जो रिवर्स एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल है, ये आपकी मदद करता है तब आइडेंटिफाई करने के लिए जब एक इंडिविजुअल को अपने मैक एड्रेस के बारे में पता है लेकिन आईपी एड्रेस क्या है उसको इसके बारे में नॉलेज नहीं होती। तो ये जो ARAP यानी कि जो रिवर्स एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल है ये आपकी हेल्प करता है उस आईपी को आइडेंटिफाई करने के लिए मैक एड्रेस से, ठीक है, ताकि एक पर्सन उस एड्रेस के बारे में पता लगा पाए और उसका यूज़ कर पाए। इसके अलावा हमने यहाँ पे डिस्कस करा अपना जिसमें आ जाता है आपका इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल। तो इंटरनेट जो कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल है ये इस तरीके का प्रोटोकॉल है जो कि आपको मैसेज को सेंड करने में मदद करता है without the service denial, without the denial of the service attack. ये आपको उसकी डेस्टिनेशन तक पहुंचाने का काम करता है और ये इंश्योर करता है कि जो भी डेटा है वो आपकी डेस्टिनेशन तक पहुँच जाए टाइमली मैनर में, ठीक है। इसके अलावा आता है हमारा फोर्थ लेयर जिसको कहते हैं हम ट्रांसपोर्ट लेयर। अब इस ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर यहाँ पर जो डेटा आपका आ जाता है ना ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर, तो यहाँ पे data between the end user providing the reliable data transfer the service to the upper layer. तो ये अपर लेयर की तरफ आगे जाके डेटा को ट्रांसमिट करने की मदद करता है। तो ट्रांसपोर्ट लेयर एक तो कंट्रोल करता है अपनी रिलायबिलिटी को, साथ के साथ लिंक करता है फ्लो के कंट्रोल को, सेगमेंटेशन करता है, डी सेगमेंटेशन करता है और एरर को कंट्रोल करने में आपकी मदद करता है। और एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि जितने आपकी जो मैसेज है क्या वो सही अराइव हो, हो चुके हैं कि नहीं, एंड टू एंड कंट्रोल भी ये मैनेज करता है। साथ के साथ यहाँ पर इसके कई तरीके के बेसिक फंक्शन है, बेसिक सर्विस है। तो ये रिसोर्स यूटिलाइजेशन का काम करता है, यानी कि मल्टीप्लेक्सिंग का काम करता है, यानी कि मल्टीपल प्लेक्सिंग, यानी कि मल्टीप्लेक्सिंग मतलब कि जो मल्टीपल एप्लीकेशंस अगर रन हो रही है ऑन द सेम मशीन तो ये डिफरेंट जो पोर्ट को यूज़ कर लेता है। साथ के साथ कनेक्शन मैनेजमेंट का काम करता है और ये कनेक्शन मैनेजमेंट यानी कि, कि जो आप यहाँ पर एक तरह का इस्टेब्लिशिंग और टर्मिनेटिंग कि कहाँ से कहाँ तक डेटा यहाँ पर स्टार्ट होगा, कौन यहाँ पर सेंडर होगा, कौन यहाँ पर रिसीवर होगा, कैसा कनेक्शन बिठाना है, तो वो सारा का काम कौन करता है, ट्रांसपोर्ट लेयर करता है। इसके अलावा यहाँ पे फ्लो का कंट्रोल किया जाता है बफरिंग मीडियम के थ्रू और विंडोइंग मीडियम के through. Once the connection has occurred and the transfer in this progress, the congestion of the data flow occur can occur at the destination for the variety of the reason. अब जिसके अंदर क्या है, आप देखोगे ना कि जब भी हमारा डेटा ट्रांसमिट करा होता है वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, क्योंकि जो बीच में बफरिंग करा होता है। जैसे कि हम कभी-कभी हमारे साथ भी ऐसा केस होता है कि जब हम लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे होते हैं तो लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान यहाँ पर आ, किसी तरीके का बफरिंग होने लग जाता है। क्यों ऐसा होता है? बफरिंग इसलिए होता है क्योंकि जो भी आप डेटा होता है, आपको पता है कि छोटे-छोटे पैकेट के अंदर वो सेंड कर रहा होता है। अगर वो किसी तरीके का टाइम टेकिंग भी ले रहा होता है सेंडर से रिसीवर की तरफ पहुंचने में, तो ये उसको कंट्रोल करने का भी काम करता है। और कंट्रोल करने का काम कौन कर रहा है, उस डेटा को, इस फंक्शनिंग के जो कंट्रोल करने का काम कौन कर रहा है, तो वो आपका ट्रांसपोर्ट लेयर करता है। और इसके अंदर भी दो तरीके की फ्लो की कंट्रोल होता है, पहला बफरिंग, दूसरा विंडोइंग। तो बफरिंग के अंदर क्या होता है, तो ये सेंडर से रिसीवर की तरफ सेगमेंट्स के अंदर डेटा को आगे जाके ट्रांसमिट किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर बफरिंग एक ऐसा फॉर्म ऑफ डेटा फ्लो है जो कंट्रोल करता है, regulated by the transport layer. ये रिस्पॉन्सिबल होता है ये इंश्योर करने के लिए द सफिशिएंट बफरिंग हो, are they available at the destination for the processing of the data at that the data is transmitted at the rate that doesn't exceed what the buffer can handle. तो बफरिंग का मतलब क्या है कि अगर जब भी हम डेटा को एक जगह से दूसरी जगह सेंड कर रहे हैं, अगर इनिशियल स्टेजेस पे किसी तरीके का डिले भी हो रहा है, यानी कि वो लोड हुई, लोने, लोड होने में थोड़ा सा टाइम ले रहा है, तो वो टेम्परेरी बेसिस पे हो, मतलब परमानेंट ना हो, टेम्परेरी बेसिस पे थोड़ा इनिशियल वो टाइम टेकिंग रहे और बाद में स्मूथ तरीके से उसकी फंक्शनिंग हो सके। बफरिंग का ये काम है। देखो यहाँ पे जैसे कि अगर अगर किसी तरीके का इंफॉर्मेशन यहाँ पर जा रहा है तो बफर अगर यहाँ पर होता है तो बफर यहाँ पर होता है तो यानी कि वो प्रोसेस अपने जितने भी सेगमेंट है उसको यहाँ पर प्रोसेसिंग करता है, और जब बफर ख़त्म हो जाती है, बफर यहाँ पर ओके हो जाती है, तो पूरी तरीके से जो सिग्नल है वो रेडी हो जाता है आगे जाके ट्रांसमिट करने पे, ठीक है। अगर यहाँ पर बफरिंग होती है तो इसका मतलब है कि आपका डेटा अभी रास्ते में है, अभी आपका डेटा पहुंचा नहीं है, अभी रास्ते में है, अभी वो अपनी जर्नी फुलफिल करने वाला है। जैसे कि कहते हैं ना रेड लाइट स्टॉप, मतलब थोड़ा सा मतलब रुको, बढ़ो आगे, वेट करो, फिर बढ़ो, तो वही वाला सिस्टम इसके अंदर होता है कि पहले आप स्टॉप हो जाते हो, यानी कि आपका डेटा अभी आगे जाके ट्रांसमिट करने के लिए रेडी नहीं है, फिर बाद में जब बफर ख़त्म हो जाता है तो पूरे तरीके से वो डेटा रेडी हो जाता है आगे जाके ट्रांसमिट करने में, और फिर से वही वही से जहाँ से डेटा ट्रांसमिट करने में रुका था, बफरिंग हुई थी, वो यहाँ पर सही हो जाती है, रिज्यूम हो जाती है ट्रांसमिशन। इसके अलावा आता है विंडोइंग। तो विंडोइंग एक, एक अलग तरीके का फ्लो कंट्रोल स्कीम है कि जिसके अंदर यहाँ पर जो सोर्स कंप्यूटर होता है वो मॉनिटर करता है, एक तरह के एडजस्टमेंट मेक करता है कि कितने अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन हमें सेंड करनी है सक्सेसफुली तरीके से रिलायबल रिसिप्ट के पास पहुँचे डेटा सेगमेंट पे अपनी डेस्टिनेशन पर। फॉर एग्जाम्पल अगर एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर की तरफ मुझे इंफॉर्मेशन को सेंड करना है तो ये विंडोइंग उस फ्लो कंट्रोल को यहाँ पे यहाँ पर कंट्रोल करने का काम करता है, उस फ्लो को कंट्रोल करने का काम करता है, मॉनिटर करता है और एडजस्टमेंट करता है कि कितने तरीके, कितनी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। जैसे कि यहाँ पर व्हाट्सएप के अंदर होता है, अगर आपने जो मैसेज आपको सेंड करना है वही तो भेजेगा ना, उसके अलावा और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देगा। फॉर एग्जाम्पल आपने तीन चार मैसेज लिखे तो तीन चार मैसेज में से अगर आपने एक मैसेज को डिलीट कर दिया तो वो आपका नहीं जाएगा, तो वो कंट्रोल करने का काम करता है विंडोइंग कि जो आपको सेंड करना है सिर्फ वही सेंड करे आगे, ऐसा ना हो अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन वो भेजने लगे, तो विंडोइंग का काम होता है। तो ये आपका विंडो करता है, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर भी आपके कई तरीके के प्रोटोकॉल आ जाते हैं। एक तो होता है आपका ट्रांसपोर्ट लेयर के अंदर जो प्रोटोकॉल हम डिस्कस करते हैं, दो तरीके के प्रोटोकॉल। एक होता है आपका ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, दूसरा होता है यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल, ठीक है। ये हम प्रोटोकॉल भी साथ के साथ डिस्कस कर रहे हैं। एक होता है ट्रांसफर कंट्रोल प्रोटोकॉल, दूसरा होता है यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। तो ट्रांसफर कंट्रोल प्रोटोकॉल यानी कि एक ऐसा प्रोटोकॉल आपका एक ऐसी जो लेयर है जो कि बिलो द एप्लीकेशन लेयर के अंदर चलती है, होस्ट टू होस्ट लेयर इसके अंदर होता है, which is responsible for the end to end data integrity. Transfer transmission control protocol सबसे ज़्यादा रिलायबल, फुल डुप्लेक्स कनेक्शंस वाला होता है, रिलायबल सर्विसेज ये आपको प्रोवाइड करता है, डेटा को ट्रांसमिट करने का, रीट्रांसमिट करने का भी मदद करता है, एरर जो होते हैं उसको डिटेक्शन और कंट्रोल करने का काम करता है, और अपने जो टीसीपी क्या करता है, जो होस्ट को अनेबल करता है कि वो यहाँ पर मल्टीपल तरीके से साइमल्टेनियसली तरीके से कनेक्शंस कर पाए एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में। साथ के साथ यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल भी होता है। तो यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल तब यूज़ किया जाता है कि जब करेक्शन यहाँ पर एरर करेक्शन यहाँ पर रिक्वायर्ड नहीं होती, तो यूडीपी प्रोवाइड करता है एक तरह का unreliable datagram service connection less that enhances the network throughout at the host to host transport layer, और प्राइमरीली इसका यूज़ करा जाता है ब्रॉडकास्टिंग करने के लिए मैसेजेस का ओवर अ नेटवर्क। जब लार्ज नंबर ऑफ मैसेजेस आपको यहाँ पर सेंड करने होते हैं, ब्रॉडकास्टिंग करने होते हैं, तो उसके लिए यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल का आप यूज़ करते हैं।
ठीक है, इसके अलावा आता है आपका सेशन लेयर। सेशन लेयर हमारी fifth type of session layer होती है और इसका मेन यूज़ क्या होता है वो भी समझ लेते हैं। तो सेशन लेयर यानी कि, कि जो भी आपने अपने डेटा को फिजिकल लेयर से डेटा लिंक तक, नेटवर्क तक, ट्रांसपोर्ट तक आगे, अ, जो आगे जाके पास आउट किया है, तो सेशन लेयर का वर्क होता है कि यहाँ पर आपका, अ, जो, अ, डेटा है वो यहाँ पर सेशन लेयर के अंदर स्टैब्लिश करना, मैनेज करना और टर्मिनेट करना। तो ये काम कौन करता है? सेशन लेयर करता है। तो सेशन लेयर के अंदर यहाँ पर इसका मेन जॉब ये होती है कि डिफरेंट सर्विस रिक्वेस्ट के साथ कोऑर्डिनेट करना और रिस्पॉन्स उन्हें देना डिफरेंट होस्ट को फॉर द एप्लीकेशंस। तो सेशन में यहाँ पर जाता है। For example end to end कि डेटा यहाँ पर किसको कौन दे रहा है, कहाँ दे रहा है, कब इसको, अ, ओवर एंड आउट होगा, ये जो, अ, सेशन कब ख़त्म होगा, कब एंड होगा, ये सारा काम सेशन लेयर का काम होता है। तो सेशन लेयर का मेन जॉब क्या है कि कोऑर्डिनेट करना सर्विस रिक्वेस्ट से, एक रिक्वेस्ट से दूसरी रिक्वेस्ट तक यहाँ पे कोऑर्डिनेट करना और डिफरेंट होस्ट, अ, जो है उनके एप्लीकेशंस का, तो उनको रिस्पॉन्सेज देने का काम करता है। अब इस सेशन लेयर के अंदर भी तीन तरीके के, अ, ये फंक्शन करता है, सिंपल वे में, हाफ डुप्लेक्स में, फुल डुप्लेक्स, डुप्लेक्स में हमने डिस्कस किया था, ये याद होगा तो। तो सिंपलेक्स ट्रांसमिशन क्या है कि जब एक जगह से दूसरी जगह में एक ही बार इंफॉर्मेशन सेंड करनी है, वन वे स्ट्रीट। जैसे कि मैंने आपको कोई इंफॉर्मेशन दे दिया, मैंने यहाँ से मैसेज कर दिया, अब दूसरी तरफ से आपका कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला, मैंने आपको वन इंफॉर्मेशन दे दी कि now, uh, you, uh, now you will go and make your notes, आप अपने खुद नोट्स बनाइए, आप जाइए अपने नोट्स बनाइए। तो ये किसी तरीके की इंफॉर्मेशन है, एक डायरेक्शन ऑफ द फ्लो है एट द टाइम, जिसमें किसी तरीके का, अ, मतलब फीडबैक नहीं है। आपने जो बो-, बोल दिया तो वो आपने उसको सेंड कर दिया, जिसके अंदर वन वे स्ट्रीट के अंदर डेटा यहाँ पर मूव करता है, ट्रैफिक यहाँ पर मूव करता है सिर्फ एक ही सिंगल डायरेक्शन में, ठीक है, कि जिसके अंदर सेंडिंग डिवाइस रिसीविंग डिवाइस तक किसी तरीके की इंफॉर्मेशन सेंड कर रहा है, बस एक ये सेशन लेयर। दूसरा होता है हाफ डुप्लेक्स में। तो हाफ डुप्लेक्स के अंदर यहाँ पर जो डेटा यहाँ पर ट्रांसमिट किया जा रहा है वो टर्न ऑन टर्न वाइज किया जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे यूज़ करते हैं उसका, अ, जैसे कि आप देखोगे ये, अ, हम यूज़ किया जाता है, अ, जो जितने भी हमारे कॉप्स होते हैं तो ये इन इनका यूज़ करते हैं आपस में एक दूसरे के साथ बातचीत करने के लिए। तो जिसमें ये करते हैं ना कि, अ, अ, यहाँ पर कोई इन्फॉर्मेशन देना कि हम यहाँ पर है ओवर एंड आउट, फिर वहाँ से वो कट हो जाता है, फिर दूसरी तरफ से वो अपना इन्फॉर्मेशन देता है। तो ये इस तरीके की जो सेशन लेयर होता है हाफ डुप्लेक्स के ऊपर होता है, हाफ डुप्लेक्स मोड के ऊपर होता है कि जिसके अंदर यहाँ पर डेटा का ट्रांसमिट तो किया जाता है लेकिन टर्न वाइज किया जाता है।
जैसे कि यहाँ पर एक से दूसरी तरफ यहाँ पर इंफॉर्मेशन भेजी, वहाँ से कट होगी, फिर बाद में दूसरी तरफ से दूसरी तरफ इंफॉर्मेशन भेजी, यानी कि वन बाय वन करके, लेकिन टर्न बाय टर्न वाइज। इसके अलावा आता है फुल डुप्लेक्स। तो फुल डुप्लेक्स यानी कि ये आपका कंप्लीटली तरीके से चलता है without any kind of restriction, two way simultaneously तरीके से आप डेटा को सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं, वो डायरेक्शन में चलता है ये। तो ये भी आपके सेशन लेयर के अंदर आता है। इसके अलावा आता है आपका प्रेजेंटेशन लेयर। तो प्रेजेंटेशन लेयर एक ऐसी लेयर होती है कि जिसके अंदर यहाँ पर प्रेजेंटेशन लेयर ट्रांसफॉर्म करती है आपके डेटा को in the form that the application accept, कि किस फॉर्म में आपका यहाँ पर जो यहाँ पर जो प्रेजेंटेशन लेयर है वो डेटा है वो किस फॉर्म के अंदर एक्सेप्ट किया जाएगा। तो वो काम कौन करता है? प्रेजेंटेशन लेयर। तो जो भी आपकी प्रेजेंटेशन लेयर होती है ये आपके डेटा को ट्रांसफॉर्म करती है, एप्लीकेशन जो एक्सेप्ट करे, साथ के साथ लेयर यहाँ पर फॉर्मेट और इनक्रिप्ट किया जाता है और उसको सेंड किया जाता है अक्रॉस अ नेटवर्क, और वो काम कौन करता है? प्रेजेंटेशन लेयर काम करती है। तो प्रेजेंटेशन लेयर के अंदर एनक्रिप्शन का काम आ जाता है, डिस्क्रिप्शन का काम आ जाता है, ठीक है, कि इंफॉर्मेशन को कैसे शो होना है, किस फॉर्म में शो होना है, उसका काम कौन करता है? प्रेजेंटेशन लेयर, यानी कि प्रेजेंट करने का काम। तो प्रेजेंटेशन लेयर आपके यूजुअली पार्ट होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का, जो कन्वर्ट करता है इनकमिंग एंड आउटगोइंग डेटा को in the one presentation format to another. जैसे कि टेक्स्ट फाइल से, टेक्स्ट स्ट्रीम से ये आपकी विंडो पे जो पॉपअप होता है with a newly arrive text, तो ये क्या काम करती है, वो आपको कौन काम करता है? प्रेजेंटेशन लेयर। जैसे कि आपने कोई व्हाट्सअप टेक्स्ट किया किसी पर्सन को, तो व्हाट्सअप टेक्स्ट आपने उसने सेंड किया और फिर बाद में जाके वो आपको एक तरह का नोटिफिकेशन के थ्रू मिलता है कि आपका ये व्हाट्सअप टेक्स्ट आया है, तो आप इसके अंदर देखिए, वो पॉपअप होता है आपकी स्क्रीन पे। तो पॉपअप होने का काम और आपको नोटिफिकेशन करने का काम जिस वे में आपको चाहिए तो वो कौन करता है? वो प्रेजेंटेशन लेयर काम करता है। इसके अलावा यहाँ पर जो आपका प्रेजेंटेशन लेयर होता है ये कई तरीके के फंक्शन करता है, जैसे कि डेटा रिप्रेजेंटेशन करना। तो ये आपका जो भी जो भी किसी भी तरीके का जो इंफॉर्मेशन आप रिसीव कर रहा है तो ये उसको कन्वर्जन करने का भी काम करता है एक एक्सटर्नल फॉर्मेट के अंदर, और जिसके अंदर डेटा यहाँ पर रिसीव किया जाता है और सेंड किया जाता है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में और दूसरे होस्ट कंप्यूटर में। और यहाँ पे कई तरीके के डेटा फॉर्मेट होते हैं, अस्काई के फॉर्म में, बाइनरी के फॉर्म में, fully extended binary coded decimal interchange code के फॉर्म में। साथ के साथ डेटा की सिक्योरिटी का भी काम करता है, यानी कि एनक्रिप्शन करना और डिक्रिप्शन करने का काम करता है कि जो इंफॉर्मेशन जैसी है उसको वैसे ही सेंड करना, इनक्रिप्ट करना, कोडिंग करना और उसको यहाँ पे डिक्रिप्शन करवाना रिसीवर के साइड से। साथ के साथ डेटा का कंपैरिजन यहाँ पर करता है, अगर किसी तरह कंप्रेशन करता है, सॉरी कंप्रेशन करता है, जैसे कि जो लार्ज लेयर होता है डेटा का लार्ज इन्फॉर्मेशन होती है उसको कंपाइल करके, उसको कंप्रेस करके एक फिर ये आपको सेंड करता है और आपके डेटा की क्वालिटी को इम्प्रूव करने का भी मदद करता है। तो ये काम काम कौन कर रहा है? ये काम आपका प्रेजेंटेशन लेयर कर रही है, ठीक है। इसके अलावा आता है एप्लीकेशन लेयर। तो जो भी हमारी एप्लीकेशन लेयर होती है ये आपकी एंड यूज़र से सबसे ज़्यादा क्लोजली होती है, अ, मतलब इतना पास होती है कि जब डेटा आपका फाइनल रेंज में, फाइनल जगह पे पहुँचने वाला है, उतनी पास ये लेयर होती है उस एंड यूज़र के। अब ये इसका मतलब क्या है? Which means that both the OSI application layer and the user interface directly with the software application. अब इसके अंदर ये जितनी भी आपकी एप्लीकेशन लेयर होती है ये आपकी लेयर डायरेक्टली तरीके से सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन के साथ इंटरेक्ट करती है और इम्प्लीमेंट करती है उसके कम्युनिकेटिंग कंपोनेंट के थ्रू। यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन लेयर होती है सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लेयर कहा जाता है इसको, जो कि प्रोटोकॉल लेयर और लेयर रिस्पॉन्सिबल होती है डेटा को इंट्रोड्यूस करने के लिए इनटू OSI स्टैक। साथ के साथ इसके कुछ फंक्शन होते हैं जैसे कि रिमोट फाइल एक्सेस कराना, रिमोट प्रिंटर एक्सेस कराने में, डायरेक्टिव सर्विसेज प्रोवाइड करने में, रिसोर्स शेयरिंग के डिवाइस रीडायरेक्शन करने में। साथ के साथ इसके अंदर भी कई तरीके के प्रोटोकॉल आपको देखने को मिलते हैं, कई तरीके के प्रोटोकॉल आपको देखने को मिलते हैं। और इसके अंदर ये जितने भी प्रोटोकॉल यूज़ करती है सारे यूज़र इंटरफेस प्रोटोकॉल यूज़ करती है, जैसे कि FTP, file transfer protocol, SMTP, DNS, SNMP, ये सभी के सभी प्रोटोकॉल्स आपके इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब इसके अंदर हम इसको और डिटेल में डिस्कस करते हैं। ये हम जितने भी अभी जितने भी टाइप्स ऑफ प्रोटोकॉल करेंगे वो सारे के सारे आपके एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। तो आपका ये जो जो ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल है इसके अंदर आपको पता है कि किस तरीके से यहाँ पर डेटा सेंड किया जाता है। तो ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल के अंदर सबसे पहले ये डेटा को पैकेट के अंदर तोड़ता है, फिर जो पैकेट यहाँ पे राउटर के थ्रू यहाँ पर ट्रैवल करते हैं router to router over the internet according to the IP protocol, और फिर ये ट्रांसमिट जो ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल है ये आपकी रीअसेंबल करता है उस पैकेट को इनटू दी ओरिजिनल होल की तरफ, और एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक ये सेंड कर देता है। अब इसी के अंदर सबसे पहला आ जाता है आपका फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल सबसे सिंपल, सबसे सिंपल, सबसे सिंपलेस्ट मोस्ट सिक्योर वर्जन है फाइल्स को एक्सचेंज करने में ओवर द इंटरनेट। उसके लिए जो यूज़ किया जाता है कि जब हमें इंटरनेट से एक फ़ाइल को डाउनलोड करना है और उसको एक्सचेंज करना है, उसको फाइल को सेंड करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं। तो ये जो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का मेन मकसद क्या है, तो मेन मकसद है कि इसको डाउनलोड करना अपनी फाइल्स को फ्रॉम द इंटरनेट, और जब डाउनलोड हो जाए तो उसको इंटरनेट के थ्रू यहाँ पर आगे जाके ट्रांसफ़र करने का काम फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल करता है। ये भी, ये आपका किसके अंदर आता है, ये आपका एप्लीकेशन लेयर के अंदर आता है। इसके अलावा आपने काफ़ी बार सुना होगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर जो कि आपका यू है तो ये भी आता है। अब यू आर एल यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, तो ये जो भी आपका फॉर्मेटेड टेक्स्ट स्ट्रिंग स्क्रीन होता है, स्ट्रिंग होता है, ये यूज़ करी जाती है by the web browser, email clients and the other software, ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि नेटवर्क रिसोर्स कौन सा है इंटरनेट के ऊपर। तो ये काम कौन करता है? यू यू आर एल यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर करता है। अब ये क्वेश्चन आपका बन जाता है इसके अंदर। तो जितने भी आपके यू आर एल होते हैं यानी कि नेटवर्क रिसोर्सेज होते हैं, ये ऐसी फाइल होती है जो कि यहाँ पर प्लेन पेजेस और other text documents, graphic programs, इनको यहाँ पर यहाँ पर उसका इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराने का काम करती है। साथ के साथ यू आर एल के अंदर आपके तीन जो लेटर्स कंसिस्ट करते हैं, जैसे कि लेटर्स हो गए, नंबर्स हो गए, पंचुएशन इसके अंदर आ जाती है और ये यू आर एल स्ट्रिंग कहलाती है। इसके अंदर सबसे पहले होता है नेटवर्क प्रोटोकॉल। क्या कहते हैं? नेटवर्क प्रोटोकॉल इस यू आर एल के अंदर, डोमेन नेम और फाइल नेम। तो ये जो आपका यू आर एल है, ठीक है, जिसको हम फॉर्मेटेड टेक्स्ट स्क्रीन कह रहे हैं, जो वेब ब्राउज़र के द्वारा यूज़ किया जाता है किसी भी इंफॉर्मेशन को सर्च करने के लिए। तो सबसे पहले इसके अंदर आता है आपका नेटवर्क प्रोटोकॉल। तो नेटवर्क प्रोटोकॉल ये आपका होता है, नेटवर्क जो प्रोटोकॉल आपका होता है एच टी टी पी, जिसको हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल कहते हैं। इसके अलावा डोमेन नेम इसके अंदर आ जाता है, ये आपका पूरा डोमेन नेम होता है, यानी कि होस्ट का नेम, एड्रेस के आपको किसको सेंड करना है। इसके अलावा फाइल नेम कि कौन सी फाइल आपको यहाँ पर सेंड करनी है, तो ये आप इसके अंदर देखने को मिलता है। तो सबसे पहले इसके अंदर आता है आपका प्रोटोकॉल। तो प्रोटोकॉल यानी कि जो ब्राउज़र को ये अनेबल करता है to know what protocol is used, कौन सा प्रोटोकॉल यहाँ पर यूज्ड हुआ है एक्सेस uh, करने के लिए इंफॉर्मेशन को स्पेसिफाइड इन द डोमेन. अब जैसे कि एच टी पी पी है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, तो आप किसी तरीके की टेस्ट की फाइंडिंग कर रहे हो तो वो प्रोटोकॉल यहाँ पर इंश्योर करता है। तो प्रोटोकॉल ये अनेबल करता है कि uh, एक यहाँ पर एक मिनट, तो ये जो यहाँ पे प्रोटोकॉल ये अनेबल करता है कि यहाँ पर ब्राउज़र को ये जानने के लिए कि कौन सा प्रोटोकॉल यहाँ पे यूज़ हुआ है किस तरीके की इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने के लिए। तो उसके लिए सबसे पहले आ जाता है एच टी पी पी, ये आपका प्रोटोकॉल। डोमेन नेम होता है कि किधर किसको सेंड करना है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर लिखूँ डब्लू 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 डॉट, इसके अलावा ये जो आप लिखते हैं H T T P W W W dot net education dot co in, net education dot co in, यहाँ पर फाइल भेजी मैंने, पीडीएफ ऑफ आईसीटी। अब इसके अंदर देखो, अब ये मैंने एक तरह का यूआरएल लिखा, तो इस यूआरएल के अंदर HTTP क्या है, वो प्रोटोकॉल है, प्रोटोकॉल है। डब्ल्यू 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 डॉट ये उसका एड्रेस है, यानी कि डोमेन नेम है। जो ये, ये आपको डिफाइन कर रहा है कि ये जो, अ, डोमेन नेम है वो किससे असाइन करता है, कौन से सर्वर से ये असाइन किया गया है। तो ये आपका क्या हो जाता है, डोमेन नेम, यानी कि, कि डोमेन नेम के अंदर कि कौन सा उसका होस्ट नेम का क्या एड्रेस है, उस होस्ट का नेम क्या है, कि आप किसको यहाँ पर इंफॉर्मेशन यहाँ पर देख रहे हो उससे रिलेटेड क्या उसका एड्रेस है। इसके अलावा यहाँ पर आता है फाइल नेम, कि जो आपको यहाँ पर फाइल ओपन करनी है, जिसको आपके बारे, इसके बारे में आपको स्टडी करना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर कई तरीके के जर्नल डोमेन नेम्स भी होते हैं। तो जर्नल डोमेन नेम्स आपको देखने को मिलते हैं, जेनरिक या कंट्री स्पेसिफिक डोमेन नेम, जो ये उसके एड्रेस होते हैं कि इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर, अ, कहाँ सर्च करनी है, मतलब किसके ऊपर यहाँ पर सर्च करनी है। तो इसमें डोमेन नेम्स यहाँ पर अलग-अलग यूज़ करे जाते हैं, जैसे कि I N stands for India, edu, uh, stands for educational institutions related, इसके अलावा A U stands for Australia, ये गवर्नमेंट हो गया, कनाडा हो गया, मिलिट्री हो गया, C H China, dot net network organisation, ये जापान ऑर्गेनाइजेशन और इसका यूएस। इसके अलावा आता है आपका नेक्स्ट, अ, प्रोटोकॉल, जिसको कहते हैं हम सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, जिसको relatively simple text transfer, uh, text based protocol कहा जाता है, कि जिसके अंदर एक और एक से ज़्यादा रेसिपेंट्स इन्वॉल्व होते हैं मैसेज के, ठीक है, और along with the message text जो कि इनको एनकोड कराया जाता है। जैसे कि अगर कोई सेंडर है, उसने यहाँ पर किसी तरीके का मैसेज को कंपोज करा अपनी मेल, अ, ईमेल आईडी का यूज़ करते हुए, तो ये क्या करता है, ये जो SMTP, अ, ये आपकी मदद करता है ये जानने के लिए कि यहाँ पर उसका रेसिपेंट कौन सा है, कि किसके थ्रू आपको ये मैसेज आया है। तो ये उसको, अ, वेरीफाइड करने का और उसका एग्जिस्ट कर, दिखाने का काम करता है। तो simple mail transfer protocol relatively simple, एक या एक से ज़्यादा रेसिपेंट्स ऑफ द मैसेज को स्पेसिफाइड करना अलॉन्ग विद द मैसेज कर और उसको एनकोड करने का काम कर रहा है। तो यहाँ पर फॉर एग्जांपल एक पर्सन ने अगर यहाँ पर किसी तरीके का मैसेज लिखा, तो मैसेज लिखा किसी तरीके के ईमेल का यूज़ करके, सेंडर ने उसको अपलोड करा उस मैसेज को to the SMTP server, तो उसके बाद यहाँ पर मैसेज का ट्रांसफर किया गया इंटरनेट को और पास किया गया थ्रू द सर्वर, राउटर, वहाँ से क्या हुआ, मैसेज अराइव हुआ, मैसेज यहाँ पर अराइव हुआ रिसीविंग सर्वर पे और उसका प्लेस किया गया in the recipient mail box, और बाद में जाके रेसिपेंट का जो ईमेल, अ, क्लाइंट है उसने चेक किया और उसको एक मैसेज रिसीव हुआ और बाद में जाके रेसिपेंट ने मैसेज को देख लिया। तो ये पूरा प्रोसेस के अंदर चलता है कि किस तरीके से यहाँ पर डेटा, अ, जो मैसेज है एक पर्सन से दूसरे, अ, पर्सन के पास जा रहा है और उसको यहाँ पर आइडेंटिफाई करने का कि किस मेल एड्रेस से किसको यहाँ पर मैसेज भेजा गया है, किसके थ्रू भेजा गया है, उसको आइडेंटिफाई करना, वेरीफाई करने का काम सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल करता है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आ जाता है आपका जो हम डिस्कस करेंगे, इसके अंदर थोड़ा और हम क्लियरली डिस्कस करते हैं ईमेल, क्योंकि ये टॉपिक आपका एग्जाम से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट है, तो हम इसको भी डिस्कस कर लेते हैं कि कौन कौन सा आपका ये एग्जाम के अंदर आ जाता है, सी सी, बी सी, सी और, और आपका यहाँ पर, अ, B C C to from, ये किस तरीके से एक मेल को लिखा जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम जो डिस्कस करते हैं वो आ जाता है आपका ईमेल। तो ईमेल आपका जो हम यूज़ करते हैं किस लिए, किसी को मैसेज सेंड करने के लिए टेक्स्ट के फॉर्म में या किसी तरीके की वीडियो या पिक्चर्स को सेंड करने के लिए वो अटैच की जाती है। तो ईमेल क्या करता है, तो जिस तरीके से आपका एक एड्रेस होता है, आ, आ, आप, आपके घर का एड्रेस होता है, इसी तरीके से ईमेल भी आपको क्या करता है, किसी दूसरे पर्सन से कांटेक्ट करने के लिए मदद करता है, जिसे और उसके राइट एड्रेस तक इंफॉर्मेशन पहुंचाने का काम करता है। तो ईमेल को कहा जाता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। तो एक ऐसा मेथड है कि जिसके अंदर आप इलेक्ट्रॉनिकली तरीके से अपने डिजिटल मैसेज को सेंड कर सकते हो बिटवीन द कंप्यूटर्स, इंटरनेट के ऊपर, ओवर द इंटरनेट। ईमेल के अंदर यहाँ पर ये अपने क्लाइंट को अलाउ करता है कि वो किसी तरीके की, अ, अ, सेंड कर पाए, रिसीव कर पाए, ऑर्गेनाइज कर पाए अपने मेल को। मैसेज यहाँ पर सेंड करे जाते हैं कंप्यूटर के, अ, को, अ, जब कंप्यूटर ऑफलाइन है तो वो स्टोर हो जाता है, अगर ऑनलाइन है तो वो यहाँ पर डायरेक्टली सेंड हो जाता है, यहाँ पर मैसेज रिसीव किया जा सकता है। साथ के साथ यहाँ पर कई तरीके के प्रोटोकॉल भी यूज़ किया जाता है, जिसके अंदर आता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल और इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। दोनों तरीके के प्रोटोकॉल का यहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो पॉप प्रोटोकॉल यूज़ होता है, पॉप थ्री जिसको कहते हैं, ये यूज़ होता है ईमेल के जो मैसेजेस है उसको यहाँ पर रिसीव्ड करने के लिए, रिसीव्ड करने के लिए पॉप प्रोटोकॉल यहाँ पर यूज़ होता है। और इसके अलावा ये जो इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल है ये यूज़ किया जाता है, अ, जिसमें, अ, एक्सेस करने के लिए मैसेज को, साथ के साथ सिंक्राइज करने के लिए, सिंक्रोनाइज करने के लिए, अ, तो सेम थिंग, अ, तो जिससे मैसेज यहाँ पर आया है सिंक्रोनाइज करने का काम इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल ये आपका काम करता है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर जो हम ईमेल की बात करते हैं तो ईमेल के अंदर भी कई तरीके के सेक्शंस इन्वॉल्व होते हैं। कई तरीके के सेक्शंस यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं इस ईमेल के अंदर, तो आपको देखने को मिलेंगे। तो जैसे कि अगर आपको किसी को यहाँ पर सेंड करना है मैसेज, तो यहाँ पर क्या करते हो, To के अंदर आता है उस रेसिपेंट का एड्रेस, टू के अंदर आता है रेसिपेंट का एड्रेस कि कौन किसको यहाँ पर मैसेज सेंड कर रहा है, किसको यहाँ पर आपको मैसेज को सेंड करना है, तो टू के अंदर आ जाता है। जैसे कि अगर आपको किसी फैमिली मेम्बर को या अपनी फ्रेंड को मैसेज सेंड करना है तो उसके अंदर आप रेसिपेंट का एड्रेस लिखते हैं। जैसे कि अगर आपको किसी को ख़त लिखना होता है, ख़त को पहुंचाना होता है, डाक डालना होता है, तो उसके लिए लेटर को पोस्ट करने के लिए आपको उसका एड्रेस तो चाहिए। तो एड्रेस कहाँ आता है, वो आता है टू के अंदर, रेसिपेंट एड्रेस टू के अंदर आता है। तो ये जो बॉक्स के अंदर ईमेल एड्रेस प्रोवाइड किया जाता है प्राइमरी रेसिपेंट का कि जिसको आपको ईमेल सेंड करना है, to whom the email has to send. इसके अलावा आता है सीसी, इसको कहते हैं कार्बन कॉपी। ये होता है आपका सीसी, इसको क्या कहा जाता है, कार्बन कॉपी कहा जाता है। तो कार्बन कॉपी के अंदर ये होता है कि जब आपके प्राइमरी रेसिपेंट्स के अलावा भी कई तरीके के अलग रेसिपेंट्स हैं जिसको आपको सेम टाइम पे मैसेज सेंड करना है, सेम मैसेज। जब आप यहाँ पर टू के अंदर प्राइमरी रेसिपेंट जिसको यहाँ पर सेंड करना है, जो आपके प्राइमरी है, जैसे कि अगर आप देखोगे किसी डीन को या किसी हायर अथॉरिटी को अगर आपको मैसेज सेंड करना है तो उसमें प्राइमरी लिखोगे और उनके नीचे आप सारे सीसी के अंदर सेकेंडरी रेसिपेंट्स वाले लिखोगे जिनको सेम मैसेज यहाँ पर आपको सेंड करना है। जैसे कि टीचर्स के अंदर आ जाएगी, आपके अलग टीचर्स इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाएगी। इसके अलावा आता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो ब्लाइंड कार्बन कॉपी होते हैं टर्जरी रेसिपेंट कि जिसको यहाँ पर रिसीव होता है मैसेज, लेकिन जब मैसेज यहाँ पर रिसीव होता है ना तो ये प्राइमरी और सेकेंडरी रेसिपेंट देख नहीं सकते कि यहाँ पर ये भी ईमेल एड्रेस है जो टर्जरी के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। और ये जितने भी आपके टर्जरी के अंदर यानी कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी के अंदर आते हैं तो ये अपने आपस में भी नहीं देख सकते। फॉर एग्जांपल अगर आपको किसी को इंफॉर्मेशन सेंड करनी है, जैसे कि आपने टू लिखा, अपने प्राइमरी फ्रेंड्स को सेंड करा, इसके अलावा आपने सीसी के अंदर और सेकेंडरी फ्रेंड्स डाल दिए। अब Bcc के अंदर आप ऐसे लोग लिखो, लिखोगे जो छुपा रुस्तम लोग हैं कि जिसको आप ये शो नहीं करना चाहते कि इनको भी मैंने इनवाइट करा है, तो उनको आप अलग से छुपा के ब्लाइंडली तरीके से उनको भी वही सेम मैसेज सेंड करोगे। और इसका फ़ायदा ये है कि आप इनको मैसेज सेंड कर सकते हैं लेकिन दूसरे बंदों को पता नहीं चलेगा जो टू के अंदर है, जो आपके टू के अंदर है और सीसी के अंदर है, इनको पता ही नहीं चल पाएगा कि Bcc वाले भी लोग ऐसे हैं जिनको ये मैसेज सेंड किया है प्राइवेट रूप से। तो Bcc का यही फ़ायदा होता है। और आपस में Bcc वाले ये आपस में ये नहीं देख सकते कि उनके अलावा भी कई लोग ऐसे हैं जो एक टर्जरी रेसिपेंट्स के अंदर है, जो Bcc के अंदर है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आ जाता है आपका सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट क्या है, जो आप अपना मैसेज यहाँ पर प्रोवाइड करना चाहते हो तो आप सब्जेक्ट यहाँ पर लिखते हो कि किस बेसिस पे, जो टाइटल के अंदर आ जाता है कि किसको मैसेज सेंड करना है। जब आप मैसेज को या ईमेल कंपोज करते हो तो सबसे पहले उस पर लिखते हो कि आपको किससे रिगार्डिंग ये सेंड कर रहे हो, तो वो सब्जेक्ट के अंदर आ जाता है। फिर कंटेंट, यानी कि क्या मैसेज है, अ, मतलब मेल है, मतलब जो आपका, अ, टेक्स्ट फाइल है या वीडियो फाइल है, अ, या फिर आपने कोई फोल्डर भेजा है, तो वो आपके कंटेंट के अंदर आ जाता है। इसी तरीके से कई तरीके के सेक्शंस होते हैं ईमेल में। और इसका काम मतलब सेंड करने का काम कौन करता है, कौन सा प्रोटोकॉल होता है, वो SMTP, यानी कि सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। जो एक, अ, सेंडर जो किसी तरीके का मेल है वो दूसरे सेंडर को उसका मेल पहुंचाने में मदद कर रहा है, उसके यूज़र, अ, आईडी को आइडेंटिफाई करने का काम कर रहा है, वेरीफाइड करने का काम कर रहा है और मैसेज को एनकोड भी कर रहा है। तो वो काम कौन करता है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और हमने मेल के भी कई तरीके के सेक्शन डिस्कस करे, समझ आ गया। इसके अलावा आपका आता है अलग, अ, जो ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, जो आपके किसके अंदर एग्जिस्ट करता है, ये भी आपका एप्लीकेशन लेयर के अंदर एग्जिस्ट करता है, जिसको कहते हैं हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो hyper text transfer protocol, अ, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल एक ऐसा ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है, एक ऐसा स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है जो, जो कि एक तरह के ट्रांसफरिंग रिक्वेस्ट सेंड करता है क्लाइंट साइड से रिसीव रिस्पॉन्सेज की तरफ, सर्वर साइड की तरफ। और एच टी पी या आपके क्लाइंट ब्राउजर्स होते हैं जो कि एक तरह के H T T P request send करते हैं उसके वेब सर्वर को, और जो सर्वर उसके रिगार्डिंग रिस्पॉन्ड करता है, ठीक है। और उसके बेसिस पे आपको ये क्या करता है, जो रिस्पॉन्स होता है सर्वर के थ्रू, तो वो यहाँ पर स्टैटिक होता है, जैसे कि फाइल ऑलरेडी आपकी स्टोर हुई हो, server dynamic such as the result of the executing piece of code, तो ये उसको रिक्वेस्ट सेंड करने का काम करता है एच टी पी पी, ठीक है। क्लाइंट से सर्वर को रिक्वेस्ट सेंड करता है, तो वो काम कौन करता है, hyper text transfer protocol, standard protocol है, रिक्वेस्ट को ट्रांसफर करने का मदद करता है क्लाइंट साइड से, अ, यहाँ पर रिसीविंग साइड तक। इसके अलावा आता है आपका डोमेन नेम सिस्टम, जो हम डिस्कस करते हैं। तो जो डोमेन नेम सिस्टम होता है, अ, डोमेन नेम सिस्टम भी आपका इस एप्लीकेशन लेयर के अंदर आ जाता है। ये भी एक अलग तरीके का, अ, सिस्टम है। तो जिस तरीके से यहाँ पर, अ, ये आपकी फ़ोन बुक होती है ना, आपके फ़ोन में, इसी तरीके से डोमेन नेम सिस्टम क्या होता है, ये इंटरनेट के फ़ोन बुक की तरह काम करता है। तो यहाँ पर जितने भी डोमेन्स होते हैं ना, तो ये डोमेन होते हैं, ये ह्यूमन एक्स, अ, जो access information online through the domain name, अ, ये मदद करता है। तो डोमेन नेम क्या करता है, ये ट्रांसलेट करता है डोमेन नेम को आईपी, अ, एड्रेस के अंदर, और ताकि ब्राउज़र्स है उसको लोड कर पाए इंटरनेट रिसोर्स से कि यहाँ पर उसका एड्रेस क्या है, कि ये इंफॉर्मेशन का मालिक कौन है। तो वो काम कौन करता है, domain name system. Domain name system एक तरह की फ़ोन बुक की तरह काम करता है, फ़ोन बुक कहलाता है ये इंटरनेट का, ठीक है। ये हमने डिस्कस करा।
इसके अलावा आ जाता है आपका यहाँ पर simple network management protocol S N M P. तो simple mail network simple network management protocol एक ऐसा प्रोटोकॉल होता है नेटवर्क मैनेजमेंट का जिसके अंदर डिफरेंट इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया जाता है और फ्रॉम द कन्फरिंग किया जाता है नेटवर्क डिवाइसेस से, सर्वर, प्रिंटर, हब, स्विचेस, इन सबसे। तो ये हमारा सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल कहलाता है। तो सिंपल मैनेजमेंट ट्रांसफर, जो सिंपल मैनेजमेंट जो प्रोटोकॉल है, सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल है, ये डिज़ाइन किया जाता है डिप्लॉयड करने के लिए on the largest possible number of the network devices to have the minimal impact on the manage node. तो सबसे इंपॉर्टेंट काम है सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल का कि डिफरेंट जो इंफॉर्मेशन है उसको कलेक्ट करने का काम करता है अलग अलग नेटवर्क डिवाइसेस से, जैसे कि सर्वर से, प्रिंटर से, हब से, स्विचेस से, राउटर से, on an internet protocol. Internet protocol के ऊपर ये चलता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इसके भी कई तरीके के अलग-अलग कंपोनेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। क-, कई तरीके के कंपोनेंट्स इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि S N M P manager, S N M P agent, management information base. तो ये आपके अलग-अलग काम करते हैं। जो S N M P manager होता है एक सेंट्रलाइज सिस्टम होता है जो मॉनिटर नेटवर्क का यूज़ करता है, ठीक है, और जिसको नेटवर्क मैनेजमेंट स्टेशन कहा जाता है। इसके अलावा आता है आपका एस एन एम पी, ये देखो ये मॉनिटर सर्वर है। इसके अलावा आता है एस एन एम पी। तो एस एन एम पी एक तरह का सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होता है जो इंस्टॉल किया जाता है इस मैनेज डिवाइस के अंदर। तो मैनेज डिवाइस कुछ भी हो सकता है, चाहे पीसी, राउटर, स्विचेस, इन सब के अंदर ये इंस्टॉल किया जाता है। इसके अलावा मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन बेस, तो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन बेस होती है एक इंफॉर्मेशन जिसको यहाँ पर मैनेज किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है हायरार्की तरीके से, ताकि वो ऑब्टेन कर पाए। इसके अलावा आता है नेटवर्क फाइल सिस्टम। ये आपका एक अलग फाइल सिस्टम होता है जिसका मेन मकसद होता है कि जितनी भी जो इंफॉर्मेशन है उसको स्टोरेज करने का और डेटा को रिट्राइवल करने का काम करता है मल्टीपल डिस्क से from the directory across the shared network. तो काम कौन करता है? नेटवर्क फाइल सिस्टम काम करता है। साथ के साथ जो नेटवर्क फाइल सिस्टम अनेबल करता है लोकल यूजर को एक्सेस करने के लिए remote data and the files in the same way they are access locally. तो उसका काम कौन करता है? नेटवर्क फाइल सिस्टम, ठीक है, ये हमने डिस्कस करा। Okay, so thank you so much everyone. तो आई होप आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। आज के सेशन के अंदर हमने काफ़ी चीज़ें डिस्कस करी है, तो मैं आपको शॉर्ट में सिंपल वे में समझा देती हूँ। तो जो जो आज हमने डिस्कस करा है तो वो सारी की सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने इसके कई तरीके के ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल के बारे में डिस्कस भी करा और हर एक प्रोटोकॉल का अपना ही एक मतलब है, मीनिंग है और वो काम क्या क्या कर रहा है, तो आपको पता होना चाहिए कि हम जितनी भी लेयर्स होती है हमारी सेवन तरीके की OSI लेयर्स होती है और सेवन तरीके की OSI लेयर के अंदर जो आपकी आ, सबसे जो ऐप होस्ट वाली लेयर्स होती है वो आपके ऊपर आती है, होस्ट लेयर्स आपकी सबसे ऊपर आती है, जिसके अंदर कौन कौन सी होती है, एप्लीकेशन लेयर होती है, ठीक है। दूसरा हमारा यहाँ पर आ जाता है प्रेजेंटेशन लेयर, एप्लीकेशन लेयर के बाद प्रेजेंटेशन लेयर आता है और session लेयर आता है, session लेयर आता है यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा ट्रांसपोर्ट लेयर आता है। तो ये हमारी कौन सी है, ये हमारी सारी की सारी होस्ट लेयर होती है, ठीक है, होस्ट लेयर होती है। इसके अलावा इसके नीचे वाली जो बॉटम लेयर कहलाती है आपकी, यानी कि लोअर लेयर होती है, ये भी आपकी चार तरीके की कौन कौन सी है, एक तो नेटवर्क लेयर आती है इसके अंदर, साथ के साथ डेटा लिंक लेयर आती है और फिजिकल लेयर आती है, ठीक है। तो टोटल सात होगी, ये तीन और ये चार फिजिकल लेयर। और हर किसी का अपना अपना एक अलग अलग सिस्टम होता है और अलग अलग इनके प्रोटोकॉल होते हैं जो हमने आज डिस्कस करे हैं। साथ के साथ अगर आपको ट्रिक देखनी है इसकी याद करने की तो A P S T N D P, तो आप इस तरीके से भी याद कर सकते हो, A A T A P S T N D P N D P, A T S S T N D P, A P S T N D P. आप इस तरीके से भी याद कर सकते हो इसको, यानी कि application, presentation, session, transport, network, data और फिजिकल लेयर। आप अलग-अलग तरीके से भी इसको याद कर सकते हैं और हर लेयर का अपना ही एक सिस्टम है, अपना ही एक फंक्शनिंग है। आई होप आपको आज का session अच्छा लगा होगा। बाकी अगर इस session से रिलेटेड कोई भी क्वारी है तो please feel free to ask me any time. इसके अलावा हमने यहाँ पर जो आज डिस्कस करी कई तरीके के प्रोटोकॉल्स भी डिस्कस करे, तो इसको करना मत भूलना। कई तरीके के प्रोटोकॉल्स हमने यहाँ पर डिस्कस करे हैं, तो इन प्रोटोकॉल्स को अलग-अलग तरीके से आप अपने नोट्स के अंदर भी बना सकते हैं और इन लेयर्स के बारे में समझ सकते हैं। तो चलिए फिर आज का session यहीं पे वाइंड अप करते हैं। Till then stay blessed, enjoy learning, ऐसे पढ़ते रहो और अपने गोल जेआरएफ को हंड्रेड परसेंट अचीव करके लाओ। So thank you everyone, stay blessed.